जी तो क्लासिफिकेशन ऑफ फोरकास्ट में जब हम टाइम सीरीज़ फोरकास्ट को स्टडी कर रहे थे तो उसमें हमने देखा था कि चार डिफरेंट मेथड्स थे। एक था नाइव, दूसरा था सिंपल मूविंग एवरेज, तीसरा था वेटेड मूविंग एवरेज और चौथा हमारे पास Exponential Smoothing. आज हम Exponential Smoothing को डिस्कस कर रहे होंगे और देखेंगे कि इस method के थ्रू फोरकास्ट की वैल्यू किस तरीके से calculate होती है। अच्छा, इसमें मैंने लास्ट में अगर आपको याद हो जिक्र किया था कि इसमें फार्मूला यूज़ होता है, ठीक है। तो ये वो फार्मूला है जो कि यूज़ होता है, इसको आपने याद करना होगा। इसको आपको ज़्यादा आसान तरीके से मैं और प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट करके excel के थ्रू आपको दिखा देता हूँ। तो आइए excel देखते हैं। जी, तो स्मूथिंग कांस्टेंट के इस फार्मूला को ज़रा स्प्लिट करके देखते हैं कि ये क्या वैल्यूज़ हैं और हर लेटर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। अल्फ़ा स्मूथिंग कांस्टेंट को कहते हैं, इसकी वैल्यू हमेशा ज़ीरो और वन के बीच में होती है, ठीक है। अल्फ़ा आपके सवाल में हमेशा से आपको गिवन होगा। ये तीन सवालात हैं आपके इस लेक्चर के, इन तीनों में आपको अल्फ़ा की वैल्यूज़ जो हैं वो गिवन है, ठीक है। तो ये तो क्लियर हो गया, तो अल्फ़ा हमारे पास गिवन होगा। टी जो है वो टाइम पीरियड को रिप्रेजेंट करता है, हमने पहले भी इसको डिस्कस किया था। ए के साथ अगर टाइम पीरियड मेंशन होगा तो ये आपकी एक्चुअल अकरेंसेस जो कि पास्ट पीरियड में हुई हैं, ठीक है, जो वैल्यूज़ आपके सवाल में गिवन होंगी पास्ट पीरियड के हिस्टोरिकल डाटा की, उसको हम जो है वो ए से रिप्रेजेंट करते हैं, जो कि एक्चुअल अकरेंस को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है वन माइनस अल्फ़ा, तो वन को आपने जो भी अल्फ़ा की वैल्यू गिवन होगी उससे माइनस कर देना है, ठीक है, एक वैल्यू आ जाएगी आपके पास। और एफ के साथ अगर टी गिवन होगा तो टी हमने डिस्कस किया था कि टाइम पीरियड है, एफ के साथ गिवन होगा तो ये फोरकास्ट फॉर कमिंग पीरियड, ठीक है, जिस वैल्यू का हमने फोरकास्ट करना आने वाले वक्त के लिए उसकी बात हो रही है, ठीक है। तो मैंने इन्हीं वैल्यूज़ की जो है एक स्प्लिट कर दिया लेटर्स को तमाम को। अब इनके अगेंस्ट मैं तमाम वो वैल्यूज़ लिखूंगा जो मेरे सवाल में मुझे गिवन होंगी। पहला सवाल हमारे पास है, given the weekly demand what are the exponential smoothing forecast for periods two to ten using alpha as zero point one zero और सेकंड अल्फा एज 0.60। तो दो डिफरेंट अल्फाज हैं, तो हम एक ही डाटा के अगेंस्ट दो कैलकुलेशंस कर रहे होंगे, एक 0.10 अल्फा से और दूसरा 0.60 अल्फा से, ठीक हो गया। अच्छा, इन वैल्यूज़ को ज़रा फिल आउट करते हैं। पहला अगर हमारे पास 0.10 अल्फा है, ठीक है, और इधर 0.60 अल्फा है, ठीक हो गया। हमारे पास इस टेबल में ए टी क्या है, ठीक है, तो हमारे पास ए वन और ए टी की वैल्यू हमारे पास जो सबसे पहली वैल्यू है एक्चुअल अकरेंस की वो है 820, वो है हमारे पास, ठीक है। और ये ए टी की वैल्यू आगे चेंज होती रहेगी, ठीक है, ये A two, A three, A four, ठीक है, इस तरीके से चेंज होती रहेगी। वन माइनस अल्फ़ा क्या है, ठीक है, इज इक्वल टू फार्मूला में वन माइनस अल्फ़ा, ये अल्फ़ा है, ठीक है, तो वन माइनस अल्फ़ा हमारे पास 0.90 होगा, ठीक है। यहाँ पर भी हमारे पास ए टी जो है वो 820 आ रहा है, ठीक है, ये, और वन माइनस अल्फ़ा यहाँ पे क्या होगा, is equal to one minus, इसमें अल्फ़ा 0.6 है, तो हमारे पास यहाँ पे 0.41 माइनस अल्फ़ा आ रहा है, ठीक है। एफ टी, ठीक है, अब एफ टी के लिए एक थंब रूल है, अगर आपके पास ये वैल्यू गिवन नहीं है जो यहाँ की वैल्यू है, ठीक है, तो थंब रूल ये है कि आपने जो आपके पास ए वन या ए टी पहली जो वैल्यू गिवन है वो आपने उठा के यहीं पर पेस्ट कर लेनी है, ठीक है, ये आपका थंब रूल है। वैसे दूसरा थंब रूल भी यही है कि इसकी जो वैल्यू है सेकंड वैल्यू भी हमेशा यही आती है, ठीक है, यही वैल्यू आती है, लेकिन मैं इसको मैनुअली calculate करके दिखाऊंगा और वैल्यू यही आ रही होगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इसकी Calculation. हमारे पास डाटा सारा फिल आउट हो चुका हुआ है, ठीक है, और अब हमने सिंपल इसी फार्मूला जो हमें ऊपर गिवन था उसको यूज़ करते हुए इसकी Calculation करनी है। तो फार्मूला को स्टार्ट करते हैं। पहला हमारे पास है जी is equal to brackets open, पहले कहा गया है अल्फ़ा, अल्फ़ा ये है इसमें, इसको मल्टीप्लाई करना है 80 के साथ, तो 80 क्या है हमारे पास ये first value of actual occurrence, ठीक है। फिर आ गया हमारे पास प्लस का साइन जो कि ये है, उसको हमने किससे करना है प्लस, वन माइनस अल्फ़ा से, ठीक है। तो वन माइनस अल्फ़ा की ये वैल्यू है और वन माइनस अल्फ़ा को फिर किससे मल्टीप्लाई किया जा रहा है, एफ टी से, एफ टी यहाँ पर ये वैल्यू है, ठीक है। ब्रैकेट क्लोज की, एंटर क्लिक किया तो देखिए वही वैल्यू आ गई जिसका मैं आपसे जिक्र कर रहा था, ठीक है। तो इस तरह की Calculation आप बाकियों के लिए भी आप कर सकते हैं, लेकिन इसका एक बेहतर हल ये है कि आप इसको ड्रैग करके फार्मूला को एक ही बार रेप्लिकेट कर लें उन वैल्यूज़ को। लेकिन इसमें एक चैलेंज ये आएगा कि आपके पास अल्फ़ा और वन माइनस अल्फ़ा की वैल्यू जो है वो कांस्टेंट रहती है, तो ड्रैग करने पर इसकी वैल्यूज़ जो है वो ख़राब हो सकती हैं। तो मैंने इसको जो है लॉक करना है इन वैल्यूज़ को, तो उसके लिए आसान तरीका ये है कि आप डबल क्लिक करें इस वैल्यूज़ पर, फार्मूला आपके पास ओपन हो जाएगा। अब ये ब्लू और पर्पल जो कि हमारे पास अल्फ़ा और वन माइनस अल्फ़ा को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये ब्लू और ये पर्पल, ठीक है। सी थर्टीन मतलब ये थर्टीन रो और सी कॉलम, और इसके बाद सी फिफ्टीन यानी ये फिफ्टीन रो और सी कॉलम, इन दो को मैंने लॉक करना है, ठीक है, ताकि ये वैल्यूज चेंज ना हो। तो मैं सी थर्टीन को सिलेक्ट करूँगा, ठीक है, फार्मूला पे डबल क्लिक करने के बाद, और एफ फोर की प्रेस करूँगा अपने कीबोर्ड की, ताकि इस पर डॉलर साइंस आ जाएं जो कि इस चीज़ की इंडिकेशन होगी कि ये वैल्यू लॉक हो चुकी है, ठीक है। तो देखें ये वैल्यू लॉक होगी। फिर मैंने दूसरी कौन सी वैल्यू वन माइनस अल्फ़ा को भी लॉक करना है, ठीक है, मैंने सेलेक्ट की, एफ फोर की की प्रेस की तो ये भी लॉक होगी और एंटर प्रेस किया तो वैल्यू मेरी चेंज नहीं हुई। लेकिन अब मैं इसको ड्रैग करूंगा ना, तो बजाय वो काम जो मैंने इस फार्मूले में हर बार कर रहा था, इधर भी करता, इधर भी करता, इधर भी करता, तो उसको काम मैंने आसान कर लिया। मैं ड्रैग करूँगा, मेरे पास जो है वैल्यू सारी की सारी जो है वो आ गई हैं, ठीक है। तो ये वो सारी वैल्यूज़ हैं जो कि आपके इस क्वेश्चन में रिक्वायर्ड थी, ठीक है। अब यही 0.60 के लिए मैंने calculate करना है, तो एक आसान तरीका ये है कि एक तो ये है कि मैं मैनुअली करके इज़ इक्वल टू अगेन सारा जो मेरा फार्मूला था जो मैंने यहाँ पर method फॉलो किया उसी को फॉलो करते हुए, लेकिन यहाँ पर अल्फ़ा ये सेलेक्ट कर रहा हूँ और वन माइनस अल्फ़ा ये सेलेक्ट कर रहा हूँ। लेकिन एक और तरीका ये है कि आप excel में फार्मूला को कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ से इस फॉर्म, क्योंकि इस पे फार्मूला लगा हुआ है सेकंड वाले पे, फर्स्ट वाले पे फार्मूला नहीं लगा हुआ था, ठीक है। जिस पे फार्मूला लगा हुआ है उस पर आपने उसको कॉपी करना है, ठीक है। मेरे पास ये ऑप्शन है यहाँ पर कॉपी की, ठीक है, और मैंने यहाँ पर पेस्ट करते हुए ये है कि क्लिक किया मैंने और मैंने यहाँ पर पेस्ट करते हुए वैल्यूज़ में से फार्मूला की ऑप्शन सेलेक्ट करनी है, ठीक है।
जब मैंने फार्मूला की ऑप्शन सेलेक्ट की तो इसने वो फार्मूला जो यहाँ पर लगा हुआ था उसको एज यहाँ पर पेस्ट कर दिया, ठीक है। मैंने एक बार चेक करना है कि इसने अल्फ़ा और वन माइनस अल्फ़ा यही उठाया है, तो एक बार देख लेते हैं, इसने ये नहीं उठाया क्योंकि फार्मूला यहाँ का उठाया गया था। अब इसके लिए आसान हल ये है कि जब मैंने इस पर डबल क्लिक किया ना, मुझे अल्फ़ा और वन माइनस अल्फ़ा ये वाला चाहिए, तो मैं क्या करता करूँगा कि इसको मैं पिक करूँगा और ये अल्फ़ा सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है, और यहाँ से वन माइनस अल्फ़ा यहाँ का सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब मैं क्लिक करूँगा तो देखिए वही वैल्यू आई, लेकिन मैं इस फार्मूला को जब ड्रैग करूँगा तो ये इसने सारी Calculation जो है वो अब इसके लिए की है, ठीक है, इस अल्फ़ा और वन माइनस अल्फ़ा के लिए, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन हल हो गया। इसी तरीके से अगला क्वेश्चन है, इसमें अल्फ़ा की वैल्यू जो है वो 0.5 गिवन है, इसको भी एक बार देख लेते हैं, ठीक है। वन माइनस अल्फ़ा क्या होगा, is equal to one minus ये हो जाएगा, ठीक है। तो अल्फ़ा ये आ गया, एटी क्या है हमारे पास ये होगा, और एफ टी हमारे पास क्या होगा 820 होगा, जैसे मैंने आपको कहा था थंब रूल है इसका, ठीक है। तो एक तरीका तो ये है कि मैं अगेन वही फॉलो करूँ कि यहाँ पर फार्मूला लगा हुआ था उसको मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर लेता हूँ, ठीक है। पेस्ट करने पर मेरे पास आ गई, मैं यहाँ पर वैल्यूज़ जो है वो शिफ्ट कर रहा हूँ। तो ये एक शॉर्टकट है, लेकिन आपने जो तरीका समझा वो जो यहाँ पर मैंने Calculation की थी वही तरीका अगर आप एक एक करके हर वैल्यू पे यूज़ करेंगे तो यही वैल्यूज़ आ रही होंगी, लेकिन आपको ज़रा बेहतर प्रैक्टिस हो जाएगी। मैं थोड़ा यहाँ पर शॉर्टकट यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ आ गई। सिमिलरली यही फार्मूला मैं अगले क्वेश्चन पे भी यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर ये एक अल्फ़ा और आ, की वैल्यू जो है वो चेंज है, ठीक है। तो लेकिन ये है कि ये वैल्यू निकालनी है अल्फ़ा और वन माइनस अल्फ़ा की, इसको अपडेट करके रखना है यहाँ पर। तो 0.10 इज़ अल्फ़ा, यहाँ पर यहाँ पर 0.60 इज़ अल्फ़ा, वन माइनस अल्फ़ा क्या होगा is equal to one minus ये हो जाएगा, और यहाँ पर is equal to one minus ये हो जाएगा। अगेन फार्मूला किस पे लगा था, इधर लगा हुआ था, मैं चेक करने के लिए डबल क्लिक करूँगा तो फार्मूला लगा हुआ है, ठीक है। कॉपी करूँगा, कॉपी करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ के हमारे पास ये वैल्यू पहली वाली वही लिखी हो जो कि हमने बताया था कि थंब रूल है कि एफ वन जो है वो वो आएगा जो कि आपका ए वन होगा, ठीक है। तो फार्मूला यहाँ पे लगना है, इसको मैंने कॉपी किया, पेस्ट स्पेशल के ऑप्शन में जाके मैंने फार्मूला कॉपी कर लिया, ठीक है। तो ये फार्मूला कॉपी हो गया। अगेन शॉर्टकट मार रहा हूँ तो मैंने वैल्यूज़ भी फिर यहाँ की सिलेक्ट करनी है, ठीक है। तो ये मैंने अल्फ़ा वन माइनस अल्फ़ा यहाँ का सिलेक्ट किया और मैंने इसको ड्रैग किया तो मेरे पास ये वैल्यूज़ आ गई, ठीक है। इसी को मैं यहाँ के लिए भी यूज़ कर लेता हूँ इस फार्मूला को, और वैल्यूज़ जो हैं वो वन माइनस अल्फ़ा और अल्फ़ा की ये सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो बजाय ऐसे कि मैं सारी मैनुअल कैलकुलेशंस करता ही मेरे पास रिजल्ट सारे आ गए और method वही फॉलो हुआ है जिसको फॉलो होना चाहिए था, ठीक है। तो इस तरीके से Exponential Smoothing की थ्रू आप कमिंग पीरियड की फोरकास्टेड वैल्यू जो है calculate कर सकते हैं, ठीक है। आई होप आपको आज का ये टॉपिक बेहतर तरीके से समझ आया होगा। Similar sort of short videos को बेहतर तरीके से समझने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.